आज का टॉपिक हमारा है अर्ली एंडर 2021 India. इस साल की लॉन्च की गई प्रमुख सरकारी योजनाएँ, इस पर चर्चा करेंगे। आइए हम इस विषय पर चर्चा करते हैं, साथ ही साथ इसमें संबंधित अन्य बिंदुओं पर भी प्रकाश डाला जाएगा। चलिए प्रारंभ करते हैं। मैं सत्यनारायण टेलर आप सभी का स्वागत करता हूँ स्टडी वायलेंस एजुकेशन पर। आप हमसे जुड़कर अपने ज्ञान की वृद्धि कर सकेंगे। Year Ender 2021 India, इनमें से कई योजनाएँ ऐसी रही है जो हमारे रोजगार की ज़िंदगी पर असर डालने वाली साबित हुई है। हम आपको बता रहे हैं कि 2021 की ऐसी बड़ी योजनाएँ जिन्हें भुला पाना कभी संभव नहीं होगा। वर्ष 2021 के बहुत से ऐसे महत्वपूर्ण सरकारी योजनाएँ लॉन्च हुई है जिन्हें Current_Affairs की दृष्टि से याद रखना बहुत ज़रूरी है। इस कड़ी में आप हम आज तक पूरे वर्ष चुनिंदा सरकारी योजना की संक्षिप्त आवश्यक जानकारी उपलब्ध करा रहे हैं। विभिन्न परीक्षाओं की तैयारी के लिए ये सभी सरकारी योजनाएँ अति महत्वपूर्ण हैं। इनमें से कई ऐसी योजनाएँ भी जो हमारे रोजमर्रा की ज़िंदगी पर असर डालने वाली साबित हो रही है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों सीएपीएफ के कार्मिकों के लिए आयुष्मान भारत सीएपीएफ स्वास्थ्य योजना की शुरुआत की। ये योजना दो नंबर से सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में चरणबद्ध तरीके से शुरू की गई। इस योजना के करीब 35 लाख सीएपी कर्मचारी लाभ उठा पाएंगे। सीएपीएफ हेल्थ केयर योजना का उद्देश्य पैनल में शामिल होना, अस्पतालों में कैशलेस, पेपरलेस चिकित्सा सुविधा उपचार उपचार कराना तथा सीएपी कर्मियों को देश भर में स्वास्थ्य सेवाओं पर पहुंच सुनिश्चित करना सरकार की हेल्थ केयर योजना है। कितना फायदेमंद है आयुष्मान भारत, ये क्या है राष्ट्रीय स्वास्थ्य सुरक्षा स्कीम। इसके अंतर्गत सबसे पहले आयुष्मान भारत के अंतर्गत 10 करोड़ गरीब और ज़रूरतमंद परिवार लाभान्वित होंगे। प्राइवेट एवं सरकारी दोनों अस्पतालों से कैशलेस इनका इलाज मिलेगा। पाँच लाख रुपए तक का सालाना इलाज मुफ्त संभव होगा। दुनिया की सबसे बड़ी हेल्थ केयर स्कीम है और 50 करोड़ लोगों को इसको सीधा फायदा मिलने की उम्मीद है। ग्राम उज्ज्वला योजना, बिजली मंत्री आर के सिंह ने वाराणसी में ग्राम उज्ज्वला योजना की शुरुआत की। ग्राम उज्ज्वला योजना के तहत सरकार ग्रामीण क्षेत्रों में दुनिया भर के सबसे सस्ते एलईडी बल्ब दस रुपये में प्रदान करती है। इसका उद्देश्य है उत्तर प्रदेश के ग्रामीण नागरिकों के लिए बेहतर जीवन स्तर, अधिक आर्थिक गतिविधि, वित्तीय बचत, बेहतर सुविधा को बढ़ावा देना, जबकि अन्य राज्यों में इसका विस्तार करना है। उज्ज्वला योजना में हर घर में उजाला करना है सरकार की योजना है। अब तक 28 करोड़ से भी अधिक एलईडी बल्ब वितरित किए जा चुके हैं, जिससे 14,622 करोड़ रुपए की बचत सरकार को की है।
प्रधानमंत्री गति शक्ति योजना हाल ही में केंद्र सरकार ने लॉजिस्टिक लागत से कम करने के लिए समन्वित और बुनियादी अवसंरचना परियोजना के निष्पादन हेतु महत्वाकांक्षी गति शक्ति योजना या national master plan multi for multi modal connectivity plan launch किया है। प्रधानमंत्री गति शक्ति सही दिशा में उठाया गया एक कदम है। हालाँकि इसे उच्च सार्वजनिक व्यय से उत्पन्न संरचनात्मक व्यापक आर्थिक स्थिर स्थिरता संबंधी चिंताओं को दूर करने की आवश्यकता है। ये प्रगति की गति और भारत की शक्ति, अत्याधुनिक इंफ्रास्ट्रक्चर को प्रोत्साहन सरकार के द्वारा दिया गया। इन सभी इंफ्रास्ट्रक्चर परियोजनाओं में निर्बाध रूप से एकीकृत किया जा रहा है। रेल कौशल विकास योजना, रेल कौशल विकास योजना के लिए रेल मंत्री द्वारा शुरू की गई है। प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के तत्वाधान में एक कार्यक्रम है। योजना के तहत रेलवे प्रशिक्षण संस्थानों के माध्यम से युवाओं को औद्योगिक प्रासंगिक कौशल में प्रवेश स्तर पर प्रशिक्षण प्रदान करना है। रेल कौशल विकास योजना के तहत तीन साल की अवधि में पचास हजार उम्मीदवारों को प्रशिक्षण प्रदान किया जाएगा। ये शुरुआत में चार ट्रेड में वेल्डर, इलेक्ट्रॉनिक्स फीटर और मशीनिस्ट में एक हज़ार उम्मीदवारों को प्रदान किया जाएगा। रेल कौशल योजना युवाओं के नेतृत्व विकास में शुरुआत है। ये स्किल इंडिया मिशन को बढ़ावा देना है और इसी के तहत तीन साल में पचास हजार युवाओं को प्रशिक्षण मिलेगा। खुले विज्ञापन में पारदर्शी शॉर्ट लिस्टिंग के माध्यम से इसका चयन किया जाएगा। चार ट्रेडों के मुफ्त प्रशिक्षण दिया जाएगा, जिसमें इलेक्ट्रिशियन, वेल्डर, मशीनिस्ट और फिटर। सफल प्रशिक्षकों के लिए स्वरोजगार टूल किट भी प्रदान कर प्रमाण पत्र वितरित किए जाएँगे। पीएम दक्ष योजना केंद्र सरकार के द्वारा पिछड़ा वर्ग के अनुसूचित जाति व अन्य वर्गों के व्यक्तियों के कौशल विकास हेतु एक और नई योजना प्रधानमंत्री दक्ष योजना शुरू की गई। इस योजना को प्रधानमंत्री दक्षता और कौशलता संपन्न हितग्राही योजना के नाम से भी जाना जाता है। इस योजना के माध्यम से लक्षित समूह को कौशल विकास हेतु प्रशिक्षण दिया जाएगा। ऑनलाइन आवेदन कर पात्र लाभार्थियों को योजना का लाभ प्राप्त कर सकते हैं। ये जो योजना है पीएम दक्ष योजना है और इस योजना के साथ बेनिफिट ऑब्जेक्ट और आरबीआई एकीकृत लोकपाल योजना, एकीकृत लोकपाल योजना भारतीय रिजर्व बैंक विनियमित संस्था जैसे बैंक, एनएफसी, गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियाँ, प्रीपेड इंस्ट्रूमेंट प्लेयर द्वारा प्रदान की जाने वाली विभिन्न सेवाओं में कमी से संबंधित ग्राहकों की शिकायतों का निवारण प्रदान करेगी। ये एक सरकारी अधिकारी होता है जो सार्वजनिक संगठनों के खिलाफ आम लोगों द्वारा की गई शिकायतों का समाधान करता है। लोकपाल का एक कंसेप्ट स्वीडन से आया है।
आरबीआई खुदरा प्रत्यक्ष योजना, हाल ही में प्रधानमंत्री ने खुदरा निवेशकों के लिए सरकारी बॉन्ड बाजार खोलने के लिए भारतीय रिजर्व बैंक खुदरा प्रत्यक्ष योजना शुरू की है। इस योजना के तहत खुदरा निवेशकों को आरबीआई के साथ खुदरा प्रत्यक्ष गिल्ट खाता खोलने और बनाए रखने की सुविधा होगी। इस कदम का उद्देश्य सरकारी प्रतिभूति बाजार में विविधता लाना है, जिसमें बैंकों, बीमा कंपनियों, म्यूचुअल फंड जैसे विभिन्न संस्थागत निवेशकों का वर्चस्व है। सात हजार दो सौ सत्तासी गाँवों में अब भी फोर जी नेटवर्क, देश के पाँच प्रदेशों के लिए सात हजार दो सौ सत्तासी गाँवों में अब भी फोर जी नेटवर्क मिलेगा। पीएम नरेंद्र मोदी ने इसके लिए छः हजार चार सौ छियासठ करोड़ रुपए के पैकेज की हरी झंडी दी है। इस योजना के अनुसार अगले 18 से 24 महीनों में फोर जी नेटवर्क सेवा इन गाँवों में मुहैया किया जाएगा। विज्ञप्ति में कहा गया कि पाँच राज्यों में आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, महाराष्ट्र और ओडिशा के आकांक्षी जिलों के लिए दूरस्थ और वंचित क्षेत्रों से मोबाइल सेवाएँ प्रदान करने का प्रस्ताव डिजिटल डिजिटल कनेक्टिविटी के अंतर्गत आता है। आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन की शुरुआत की है। इस पहल का राष्ट्रव्यापी रोल आउट राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण द्वारा आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री योजना जन आरोग्य योजना की तीसरी वर्षगांठ के अवसर पर किया गया। आयुष्मान भारत और भारत की एक प्रमुख योजना है, जिसे सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज के दृष्टिकोण से भारत के लिए प्राप्त करने के लिए राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति 2017 की सिफारिश की के अनुसार शुरू किया गया था। इस मिशन को राष्ट्रीय डिजिटल स्वास्थ्य मिशन के रूप में जाना जाता है। प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना अक्टूबर 2021 में प्रधानमंत्री मोदी ने PM Ayushman Bharat health and infrastructure mission की शुरुआत की। इस योजना की घोषणा केंद्रीय बजट 2021-22 में की गई थी। इस योजना के उद्देश्य से सुदूर हिस्सों, अंतिम मील तक प्राथमिक, माध्यमिक और तृतीयक देखभाल स्वास्थ्य प्रणालियों की क्षमता विकसित करना है। यह योजना केंद्र सरकार द्वारा वित्त पोषित और इसके लिए लगभग चौंसठ सौ चौंसठ हजार एक सौ अस्सी करोड़ रुपए की परिव्यय निर्धारित किया गया है। स्वच्छ भारत मिशन शहरी योजना, स्वच्छ भारत मिशन शहरी योजना इस सभी शहरों में कचरा मुक्त बनाने के लिए सरकार द्वारा किया जा रहा। इसके अलावा अमृत के तहत नए आने वाले शहरों में दूषित और काले पानी के प्रबंधन को सुरक्षित किया जाएगा। साथ ही इसके तहत सभी शहरों के स्थानीय निकायों के लिए ओडीएफ और एक लाख से कम जनसंख्या वाले ओडीएफ प्लस के रूप में तैयार करने योजना है, ताकि शहरी क्षेत्रों में सुरक्षित स्वच्छता के लक्ष्य को पूरा किया जा सके।
अमृत 2000 योजना, इस योजना के लक्ष्य के लिए चार चार हज़ार सात सौ करोड़, चार हज़ार सात सौ शहरी स्थानीयों में सभी घरों में पेयजल की आपूर्ति करना है। इसके तहत इन शहरों में दो पॉइंट अड़सठ नल कनेक्शन, अमृत 500 अमृत शहरों में सीवरेज, सेप्टेज शत प्रतिशत कवरेज होगा। इससे शहरी क्षेत्रों में करीब 10.5 करोड़ लोगों को लाभ मिलेगा। अमृत 2.0 सर्कुलर इकोनॉमिक सिद्धांतों के तहत काम किया जाएगा। ये सतह और भूजल निकायों के संरक्षण और कायाकल्प को बढ़ावा देना है। Thank you so much for watching. Have a great day. जय हिंद, जय भारत।